जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए reasoning का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर न करते हुए हम शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर कर दे दोस्तों। और अगर मेरे आप पुराने सब्सक्राइबर हो तो वीडियो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है आपका, यदि 1255 को 26 और 1325 को 22 लिखा जाता है तो 1475 को क्या लिखा जाएगा। देखिए इसमें क्या है, अब छोटा अंक है, आप यहाँ ध्यान देने योग्य बात है दोस्तों। तो जो छोटा अंक है तो इसको क्या किया होगा, 1255 को क्या करें कि 26 आ गया, या 1325 को क्या करें कि 22 आ गया। जो मेथड यहाँ यूज हुआ होगा वही मेथड अब यहाँ यूज होगा। तो थोड़ा सा आप भी वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए, देखिए आपसे बनता है या नहीं बनता है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग कर लिए होंगे कोशिश। अगर आपका आंसर आ गया तो प्लीज़ कमेंट करें, नहीं आया तो पर भी कमेंट करें दोस्तों। चलिए मैं बता रहा हूँ आपको, इस तरह के प्रश्न में आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। बस देखिए क्या है 26। तो ऐसा कीजिए आप 1255, 1255 को आप जोड़ दीजिए, 1 2 5 प्लस 5, ठीक है, अब जोड़ दीजिए 5 10 दोबारा 1 13, 13 आ जा रहा है। और 13 को अगर हम 2 से गुना कर देते हैं तो हमारा 26 आ जाता है। देखिए यहाँ 26 है, यहाँ भी 26 आ गया हमारा। उसी तरह इसको करते 1325 को 1 3 2 5, अब इसको जोड़ते हैं 5 2 7 3 10 1 11। अगर इसको 11 को 2 से भाग कर देते हैं तो 22 आ जा रहा है। तो ये मेथड हमारा काम कर रहा है यहाँ पे, जब दोनों में आ रहा है तो तीसरा में यही मेथड का यूज करेंगे हम। तो 1 प्लस 4 प्लस 7 प्लस 5, इसको जोड़िए तो क्या है, 7 5 12 12 12 4 16 1 17, 17 और 17 को 2 से गुना कर देंगे तो 34। तो हमारा सही आंसर क्या आ जाएगा, तो 34 हो जाएगा। और 34 सी नंबर में दोस्तों। चलिए मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गई होगी। चलिए आगे मैं बढ़ता हूँ और अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ। देखिए दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है आपका दोस्तों, आप लोग भी जो है वीडियो को पॉज करके बनाने का कोशिश कीजिए ताकि आपको पता चले कि आपकी तैयारी कितनी अच्छी है। चलिए मैं दूसरे प्रश्न को थोड़ा सा, मुझे भी उम्मीद है कि आप लोग कोशिश कर लिए होंगे कि इसका सही आंसर क्या होगा, लेकिन अगर आपसे नहीं बना तो मैं बता रहा हूँ। देखिए क्या हुआ है, बोला जा रहा है दिए गए चित्र में प्रश्नवाचक चिन्ह पर कौन सी संख्या आएगी। ये प्रश्नवाचक चिन्ह के, के जगह पर कौन सी संख्या आएगी। तो देखिए क्या करना है, कुछ नहीं करना बस दोस्तों, बस थोड़ा सा दिमाग लगे। अगर यहाँ से हम यहाँ सात से ग्यारह और ग्यारह से बीस तक जाते हैं तो सात, सात में अगर हम चार जोड़ देते हैं तो ग्यारह आ जा रहा है। फिर ग्यारह में हम कितना जोड़ते हैं, नौ आता है, तो नौ जोड़ देते हैं तो हमारा बीस आ जा रहा है। यहाँ हम चार जोड़े, यहाँ नौ जोड़े, अब यहाँ हम कितना जोड़े। तो एक बात सोचने वाली है दोस्तों, देखिए आपको बता रहा हूँ मैं, सात से ग्यारह हुआ, इसमें हम कितना प्लस किए, चार, और ये चार जो है सो क्या है, दो का स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ से आने में चार बढ़ गया और ये जो है हमारा दो का स्क्वायर है। फिर ग्यारह से बीस जाते हैं, ग्यारह से बीस जाते हैं हम, तो कितना जोड़ना पड़ रहा है हमको, तो देखिए नौ जोड़ना पड़ रहा है। नौ जोड़ते हैं तो हमारा बीस हो जा रहा है। और ये नौ किसका स्क्वायर है दोस्तों, तो ये तीन का स्क्वायर है। जब यहाँ तीन का स्क्वायर और यहाँ दो का स्क्वायर है, अब यहाँ क्या करें, तो दो का स्क्वायर यहाँ तीन का स्क्वायर, तब क्या करेंगे, कितना जोड़ेंगे, तो दो का स्क्वायर एक तीन का, अब चार का स्क्वायर कर देंगे, तो बीस प्लस चार का स्क्वायर बराबर बीस प्लस सोलह बराबर छत्तीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर छत्तीस। देखिए यहाँ पर जो है सो चार जुटा है, यहाँ से चार जुटा है जो कि दो का स्क्वायर है दोस्तों। यहाँ से नौ जुटा है, ये नौ जो तीन का स्क्वायर है, तो यहाँ से जब जाएगा तो चार का स्क्वायर हो जाएगा, और चार का स्क्वायर जुटेगा तो सोलह जुड़ जाएगा, तो बीस में सोलह जोड़ दिए तो छत्तीस हमारा आंसर आ गया। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गई होगी। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ दोस्तों, और आप लोग भी वीडियो को पॉज करके बनाने का कोशिश करें ताकि पता चले कि आपकी तैयारी कितनी अच्छी है। चलिए तीसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। तीसरा प्रश्न हमारा कह रहा है, एक मिनट, निम्नलिखित विकल्पों में प्रश्नवाचक प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुनें। अब देखिए थोड़ा सा इसको थोड़ा टाइम दीजिए दोस्तों, वीडियो को पॉज कीजिए और बनाइए, देखिए आपसे बन रहा है या नहीं बन रहा है। हमेशा इस तरह का एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, और हम लोग देख करके थोड़ा सा कोशिश करते हैं भाग जाते हैं, लेकिन आप वीडियो हमेशा देखिएगा तो सारा टाइप आपको समझ में आ जाएगा। देखिए क्या करें, अगर सबसे बड़ा अंक पहले देखिए कहाँ है, तो इसमें जो है यहाँ पर है, इसमें यहाँ पर है, और तीसरे कॉलम में यहाँ पर है।
तो जब भी हम कोशिश करेंगे तो इस तरह से कोशिश करेंगे, इस तरह से नहीं। अगर इस तरह से हम जोड़ते हैं तो अगर जोड़ेंगे इस सारे को सारे को जोड़ेंगे तो हमारा इस तरह से बराबर नहीं आएगा। तो हम इस तरह से कोशिश नहीं करेंगे। सबसे पहले देखते हैं हम लोग कि बड़ा अंक कहाँ है। तो बड़ा अंक यहाँ पे नीचे है। तो क्या करें, अठारह बारह और तीन को क्या करें हम कि हमारा बहत्तर आ जाए। तो क्या करेंगे, अगर जोड़ते हैं अठारह और बारह तीस, तीस और तीन तैंतीस, अगर दुगना करते हैं तो छियासठ आता है, तब तो आएगा नहीं। तो हम क्या करें इसको, देखिए अब मैं बताता हूँ, आप लोग कोशिश तो कर लिए होंगे। तो इस तीन और अठारह को उठाइए, अठारह में तीन से भागा दे दीजिए और छः आ गया, और छः को बारह से गुना कर दीजिए तो कितना आ गया, बरछक बहत्तर। जब ये बहत्तर आ गया तो इसी मेथड से अब यहाँ कोशिश करते हैं हम, यहाँ एक बार और देख लेते हैं, इधर देख लेते हैं दोस्तों। बत्तीस में चार से भागा देते हैं, बत्तीस में चार से भागा देते हैं तो आठ आता है, आठ को सोलह से हम गुना कर देते हैं तो सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस आ जा रहा है। तो वही मेथड हम यहाँ यूज करेंगे। तो क्या करेंगे, देखिए चौबीस में किस संख्या से भाग देते, एक्स मान लीजिए, एक से भाग दे दीजिए और एक मिनट दोस्तों, और ये जो है चौदह से गुना हो जाएगा, बराबर हमारा एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। अब देखिए इसको कट क्लियर कर लेता हूँ थोड़ा दोस्तों, आपको थोड़ा समझने में आसान होगी। चौबीस में हम एक से भागा दे दिए, गुने चौदह से गुना कर देंगे, हमारा एक सौ बारह आ जाएगा। तो अब क्या करते हैं, काटते हैं, सात दूनी चौदह और सात एकम सात, सात छक बयालीस और दो अठी सोलह। अब देखिए जब भी होता है इस तरह से गुना होता है दोस्तों, तिरछा तिरछी इस तरह से गुना होता है, तिरछा गुना होता है, तो एक्स आठ एक्स और बराबर चौबीस आ गया। अब इस आठ से देखिए थोड़ा सा लंबा कर देते ताकि आपको समझ में, एक्स बराबर चौबीस बटा आठ, अगर इसको काट दें तो तीन आ गया, तो हम यहाँ हमारा आंसर यहाँ तीन आएगा। ठीक है, मुझे उम्मीद है समझ में आ गया। अब देखिए अब आपको ज़्यादा समझ में आ गया, चौबीस चौबीस में तीन से भागा दे देंगे तो आठ आ जाएगा और आठ को चौदह से गुना कर देंगे तो एक सौ बारह आ जाएगा। यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा, तो तीन आएगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आ गई होगी दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और चौथे प्रश्न को देखते हैं। चौथा प्रश्न आपका कह रहा है उस विकल्प का चयन करें जो आकृति में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। देखिए अब है यहाँ ए है, D, B, E, C, F, D. मैं बार बार बोलता हूँ दोस्तों कि आप लोग ए से जेड तक और स्क्वायर और क्यू जरूर याद कीजिए। अगर आप करते हैं तो एग्जाम में आपका टाइम बच जाएगा, और अगर आप नहीं कर पाए कीजिएगा तो टाइम बहुत ही आपका मार खा जाएगा एग्जाम में दोस्तों। तो चलिए देखिए, ए एक नंबर पे है, डी चार नंबर पे है, बी दो नंबर पर है, ई पाँच नंबर पर। अगर इस तरह अगर आपको याद है तब तो आसानी से बन जाएगा। चलिए इसको भी लिख लेते हैं, तीन, एफ छः नंबर पे, डी चार नंबर पे। अब क्या हो रहा है देखिए, यहाँ से एक प्लस एक हो गया, फिर यहाँ से यहाँ फिर एक हो गया, फिर पाँच से छः गया प्लस एक हो गया, और यहाँ से जो है, एक मिनट दोस्तों इसको थोड़ा सा क्लियर कर लेता हूँ मैं, थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगी आप लोग को। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, सो मैं वन टू लिखता नहीं हूँ, आपको फ्लो को याद होगी। चलिए ए से बी गया तो यहाँ प्लस एक हो गया, बी से सी गया तो प्लस एक हो गया, सी से डी गया तो प्लस एक हो गया, इतना तो समझ में। अब देखिए यहाँ से डी से ई गया तो प्लस एक हो गया, ई से एफ गया तो प्लस एक हो गया, तो एफ से यहाँ जाएगा तो प्लस एक हो जाएगा, तो एफ के बाद क्या आता है, जी आता है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो जी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गई होगी। चलिए पांचों प्रश्न को देखते हैं। अब इस तरह के प्रश्न में आपको बोर्ड मास जानना जरूरी है दोस्तों। अगर आप लोग बोर्ड मास नहीं जानिएगा तो आपका नहीं बनेगा, न तो पढ़ पता चलेगा जोड़ पहले कर दीजिएगा, गुना बाद में कीजिएगा। इसलिए बोर्ड मास जो है इसको जानना जरूरी है। बी से ये ब्रैकेट हो जाता है ऑफ का का, उसके बाद डिवाइड भागा, फिर मल्टीपल गुना, एड जोड़ना, सब्ट्रैक्ट ये घटाओ। तो पहले भागा का काम किया जाता है, फिर का का काम किया जाता है, फिर भागा का काम किया जाता है, फिर गुना का, फिर जोड़ का, फिर घटाव का। चलिए अगर आप लोग तैयारी कर रहे होंगे तो इस चीज़ को ज़रूर जानते होंगे। चलिए अब मैं बताता हूँ। अब यहाँ क्या बोल रहा है, देखिए प्लस का अर्थ गुना है। अब यहाँ लिख लीजिए, प्लस का अर्थ गुना है, गुना का अर्थ घटाव है, गुना का अर्थ घटाव है, और भागा का अर्थ जोड़ है, भागा का अर्थ जोड़ है, और घटाव का अर्थ भागा है, घटाव का अर्थ भागा है। अब जो जो जहाँ जहाँ जगह है उसी तरह से आप बैठा दीजिए। देखिए दो सौ अट्ठासी भागा चलिए नीचे कर देता हूँ मैं, ये घटाव का जगह जगह पे भा, भागा है तो भागा बत्तीस। अब जोड़, जोड़ के जगह पर गुना है यहाँ पे तो गुने छः, और गुना का मान क्या है घटाओ, तो घटाओ पैंतालीस, और भागा का मान जोड़ है तो जोड़ नौ। अब इसको काट दीजिए, देखिए कटता है चार आठ बत्तीस और चार सत्ते अट्ठाईस, चार दूनी आठ, आठ नवा बहत्तर, इतना हो गया। अब नौ और छः को गुना कर दीजिए तो चौवन माइनस पैंतालीस जोड़ नौ। अब चौवन में पैंतालीस घटा दे रहे हैं तो पाँच चार नौ बचा और ये प्लस नौ, नौ नौ अठारह। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर अठारह हो जाएगा। मुझे उम्मीद है दोस्तों आप लोग को समझ में आ गई होगी। चलिए, अगर दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि जब भी मैं वीडियो बनाऊं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे दोस्तों। चलिए धन्यवाद।